LatestUpdates के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।
Rajasthan में शनिवार को एक बार फिर कोरोना विस्फोट हुआ है। प्रदेश में शनिवार सुबह 25 नए संक्रमण के मामले सामने आए हैं। इनमें सबसे ज्यादा संक्रमण के 8 मामले अजमेर से सामने आए हैं, जबकि कोरोना वायरस के पाँच मामले जोधपुर से और पाँच मामले ही झालावाड़ से मिले हैं। वहीं कोटा में चार कोरोना मरीजों की पुष्टि हुई है। इसके अलावा संक्रमण के धौलपुर में दो मामले और डूंगरपुर में एक संक्रमित की पुष्टि की गई है। इसके साथ ही प्रदेश में कोरोना संक्रमितों का आंकड़ा दो हज़ार उनसठ पर पहुंच गया है, जबकि 32 लोगों की कोरोना वायरस से मौत हो चुकी है। कोरोना महामारी को हराकर चार सौ तिरानवे लोग बिल्कुल स्वस्थ हो गए हैं, जबकि एक सौ अट्ठानवे लोगों को अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया है। प्रदेश में चौहत्तर हजार चार सौ चौरासी लोगों का कोरोना संक्रमण की जांच के लिए सैंपल लिया जा चुका है। इनमें से दो हजार उनसठ लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है, जिनमें दो संक्रमित इटली के हैं और इकसठ विस्थापित भी शामिल हैं। यह आंकड़े राजस्थान स्वास्थ्य मंत्रालय के द्वारा जारी किए गए हैं। बहरहाल शनिवार को अजमेर जिले में सबसे अधिक आठ संक्रमित सामने आए हैं, जिसके बाद अजमेर में कोरोना मरीजों की संख्या 114 हो गई है। वहीं जोधपुर में पांच संक्रमित मिले हैं, जिसके बाद जिले में कुल संक्रमितों की संख्या 321 हो गई है। इसके अलावा झालावाड़ में पांच संक्रमित सामने आने के बाद कुल मरीजों की संख्या उनतीस हो गई है। धौलपुर में दो मरीज सामने आए हैं, जिसके बाद जिले में कुल संक्रमितों का आंकड़ा तीन पर पहुंच गया है। वहीं एक मरीज कोरोना संक्रमण से बिल्कुल स्वस्थ भी हो चुका है। इसके अलावा डूंगरपुर में शनिवार को एक मरीज सामने आया है। जिले में कुल संक्रमितों का आंकड़ा छह पर पहुंच गया है। बता दें कि जिले में पहले के सभी पांच मरीज कोरोना संक्रमण से मुक्त हो चुके हैं और सभी की अस्पताल से छुट्टी कर दी गई है। वहीं राजधानी जयपुर में शनिवार सुबह तक एक भी कोरोना संक्रमण का मामला सामने नहीं आया है, लेकिन यहां कोरोना संक्रमण से स्थिति बेहद गंभीर बनी हुई है। जयपुर में कोरोना मरीजों की कुल संख्या 777 हो गई है, जबकि 18 मरीजों की वायरस से मृत्यु हो चुकी है।